अइयो तुम गोपाल मेरे घर तुम आइयो। अइयो तुम गोपाल मोहे लव तुम आइयो।
आप सभी को जन्माष्टमी के पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं neeta Vikram की तरफ से। नमस्ते दोस्तों, मैं नीता, neeta Vikram चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। माता रानी का जयकारा लगाएं और कमेंट सेक्शन में जय माता रानी, ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखें। दोस्तों, आप सभी के जीवन में श्री कृष्ण का जन्म उत्सव सुख सौभाग्य लेके आने वाला है। जल्दी से प्रभु श्री कृष्ण के नाम का जयकारा लगाएं और बोलें, नंद में आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की। इस तरह से दोस्तों उत्सव मनाते हुए श्री कृष्ण भगवान का जन्म उत्सव आप सभी को मनाना है। इससे आपके जीवन का दुर्भाग्य दूर हो जाएगा, जीवन में सुख आएगा और सौभाग्य आएगा। साथ ही साथ हम बात करने वाले हैं मोर पंख के विषय में और मुरली के विषय में, मिश्री के विषय में, जिससे कि माँ से शुरू होने वाली दोस्तों ये तीनों चीज़ें आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव कर सकती हैं। आपके जीवन में धन धान्य सुख सौभाग्य सभी चीज़ें इन चीज़ों से आती हैं जो कि श्री कृष्ण को अति प्रिय हैं। वीडियो में आज आपको विस्तार से बताने वाली हूँ कैसे इन चीज़ों का आपको प्रयोग करना है और प्रयोग से आपको किस तरह से पूरा फ़ायदा होगा। इस वीडियो को देख के आप जान जाएंगे। इसलिए दोस्तों जल्दी से neeta Vikram चैनल यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब करिए। वीडियो के नीचे बने हुए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करिए और बाजू बनी हुई घंटी या बेल के आइकन को प्रेस करिए और neeta Vikram चैनल सब्सक्राइब करिए। व्रत त्योहार पूजा पाठ संबंधी सभी जानकारियाँ सही यहाँ पे आपको प्राप्त होती है, जिससे आपसे कोई गलती ना हो। साथ ही साथ दोस्तों आज का वीडियो है, इसे लाइक कर लीजिए और फैमिली फ्रेंड्स में सबके साथ ज़रूर शेयर करिए, क्योंकि ये आपकी ज़िंदगी को बदलने वाला है। तीन चीज़ें जो श्री कृष्ण की अति प्रिय हैं, ये आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव लेके आएंगी। दोस्तों जन्माष्टमी का पर्व आ रहा है 12 अगस्त 2020 की तारीख को। भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि है, बुधवार का दिन है। दोस्तों यही दिन है जिस दिन पे मथुरा बरसाने में जन्माष्टमी मनाई जाएगी। इसके साथ ही साथ कई जगह पे 11 अगस्त के दिन पे जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा और कई जगह 13 अगस्त के दिन पे जन्माष्टमी का पर्व मनाया जाएगा। श्री कृष्ण का जन्म किसी भी दिन आप मनाएं, आपको उनका आशीर्वाद ज़रूर प्राप्त होगा। परंतु यदि आप 12 अगस्त को जन्माष्टमी मनाने हैं तो इस दिन रात में आपको श्री कृष्ण का जन्म करना है बारह बज के तीन मिनट के बाद और बारह बज के सैंतालीस मिनट से पहले। ये शुभ घड़ी है जिस समय पे आपको श्री कृष्ण का जन्म करना है। दोस्तों सुबह से ही अपने जीवन में हर्षोल्लास के साथ आप उठिए। जिस दिन भगवान का जन्म उत्सव हो उस दिन अपने घर में खूब खुशियां मनाइए, घर को साफ करिए, सुंदर बनाइए, सजाइए, घर में रंगोली ज़रूर निकालिए, घर का बाहर का जो एरिया है उसे बहुत अच्छे से सजा दीजिए, डेकोरेट करिए, घर में वंदन वार लगाइए, भगवान श्री कृष्ण की प्रतिमा को बहुत अच्छे से साफ कर लीजिए।
और अपने घर में जितने भी लोग हैं सबसे बोलिए इस दिन ज़रूर नहाएं। जी हाँ दोस्तों, स्वच्छता का आपको विशेष ध्यान रखना है क्योंकि आप उपवास कर रहे हैं। उपवास के साथ ही साथ आप कृष्ण जन्म करने वाले हैं। हो सके तो दिन के समय अपने घर में कृष्ण जन्म की झांकी बनाइए, माँ देवकी का प्रसूति गृह बनाइए और साथ ही साथ राधा कृष्ण की जोड़ी को वहाँ पे रखिए, अष्ट सखियाँ लगाइए। आपसे जितनी पूजा पाठ संभव हो उतनी करिए, कुछ न संभव हो तो घर में केवल भगवान का एक चित्र ही काफ़ी है। दोस्तों, जहाँ भगवान होते हैं वहाँ किसी तरह की आडंबर की ज़रूरत नहीं होती, किसी तरह के कर्म कांड की ज़रूरत नहीं होती। भगवान आपके बुलाने और आपकी श्रद्धा के अनुसार आपके घर में आ जाते हैं। छोटे-छोटे घरों में भी वो सुख होता है जो कई बार महलों में नहीं होता। इसलिए भगवान के दोस्त सुदामा भी हैं। आप सभी को पता है श्री कृष्ण भगवान ने अपने पूरे जीवन काल में मानव जाति के कल्याण के सभी कार्य करे हैं और इसी से संबंधित आज विशेष उपाय वाला एपिसोड मैंने आपके लिए बनाया है, जिससे कि आपके जीवन में भी सुख और सौभाग्य ज़रूर आए। सबसे पहली बात दोस्तों, जिन घरों में बहुत ही ज़्यादा कष्ट रहता है, कलेश रहता है, लोगों के आपस में झगड़े रहते हैं, यदि आप कुछ नहीं तो घर में एक बांसुरी लेके आइए और उसे अपने पूजा के घर में रख लीजिए। बांसुरी लाने के साथ ही साथ घर के सभी लोगों को मन से संकल्प लेना चाहिए कि वो अपने घर का वातावरण अच्छा रखेंगे। चाहे कैसी भी बात हो जाए, घर से, घर में कोई भी इंसान कटु वचन नहीं बोलेगा। कम से कम दोस्तों जन्माष्टमी के दिन तो आप ऐसा कर ही सकते हैं कि कोई भी घर में कटु वचन ना बोले। और इसके अलावा दोस्तों, जो लोग अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं, चाहते हैं आपका व्यापार बढ़े, आपके घर में धन का लाभ हो, तो बिजनेस के लिए भी दोस्तों यह जो मुरली है, मुरली आप किसी भी आकार की ले सकते हैं, छोटी बड़ी, इसे आप अपने रुपए वाले गले में रखिए। मुरली लाके गले में रखने से आपके घर में धन का लाभ होता है। दोस्तों मोर पंख, साबुत मोर पंख आपको लाना है, एक लाएं, पांच लाएं, जितने आपसे लाते मैंने आप ले आएं। घर में पता है कहाँ लगाना है? ऐसी जगह जहाँ जो भी आए, यानी घर में कैसा भी व्यक्ति आए, उसकी दृष्टि उस मोर पंख पे पड़ जाए। यानी एकदम घर में एंटर होते से ही जहाँ वो इंसान बैठे या जहाँ पे सबकी नज़र दिन भर होती है, उस जगह पे मोर पंख लगा दीजिए। आपके घर में देखिएगा कितना जादू चमत्कार हो जाएगा कि मोर पंख लगाने से नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, घर की नेगेटिविटी और किसी भी जगह की नेगेटिविटी दूर करने का बहुत बहुत बड़ा उपाय है ये मोर पंख। इसका देव वाहिनी स्रोत में वर्णन मिलता है। जिन लोगों ने भी अपने घर में ऐसी जगह जहाँ पे लोगों की नज़र पड़ती है मोर पंख लगाए हैं, उन्होंने बहुत तरक्की करी है।
ऐसी दुकान जहाँ पे आप गल्ले पे बैठते हैं, अपने पीछे की तरफ मोरपंख लगा के तो देखिए, आपके ग्राहक खुद दौड़े दौड़े आपके पास चले आएंगे, आपको धन का लाभ ज़रूर होगा। मोरपंख जहाँ पे भी आपका गल्ला रखा है, कैश रखा है, उसके सामने जो इंसान बैठता है उसके पीछे ज़रूर लगाने चाहिए। इस तरह से आपको मोरपंख का विशेष लाभ होता है। जिस घर में मोर पंख होते हैं उस घर में जो लोग आते हैं उन लो, उन लोगों का नेगेटिव ऑरा असर नहीं छोड़ता है, पॉजिटिविटी बनी रहती है। अब दोस्तों तीसरी और सबसे अद्भुत चीज़ है मिश्री। मिश्री आपके मन का कारक है। मक्खन मिश्री खाने वाले कन्हैया जिस तरह से आपके चित्त के चोर हैं, वैसे ही आपका चित्त हमेशा प्रफुल्लित रहे, प्रसन्न रहे, आप अपने जीवन में तरक्की करें, इसलिए इस मिश्री का अब हमें अद्भुत प्रयोग करना है। तो दिन भर तो आपको जो भी तैयारियां करनी है कर लीजिए, आराम कर लीजिए, पर रात के बारह बज के तीन मिनट तक ज़रूर जागिए, कृष्ण जन्म करिए। आपके पास दोस्तों भगवान लड्डू गोपाल नहीं है, कृष्ण जी का विग्रह नहीं है, कोई बात नहीं, आप सिर्फ कृष्ण जी का कोई फ़ोटो रख लीजिए वहाँ पे और एक खीरा रख लीजिए। जी हाँ दोस्तों, हरा हरा खीरा बुधवार के दिन कृष्ण जन्म के लिए आप लेके आ जाइए और इसका पूजा में प्रयोग करिए। माखन मिश्री का भोग बना लीजिए, हो सके तो पंजीरी प्रसाद जो आपसे बन पड़े वो बनाएं। पंचामृत बना लीजिए। पंचामृत के लिए दूध, दही, घी, शक्कर, शहद ले आइए। दूध उबला हुआ नहीं होना चाहिए, दही भी आपको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर लाके उसका प्रयोग करना चाहिए। घी, शक्कर, शहद, यह सभी चीज़ें मिला लें। चाहे तो आप इसमें दोस्तों पंचमेवा भी डाल सकते हैं। और कई लोग बोलते हैं गंगा जल नहीं डालना है, यमुना जी का डल, जल डालिए, क्योंकि आप इस दिन पे श्री कृष्ण का पूजन कर रहे हैं। तो मैं अपनी तरफ से ऐसा कोई बंधन नहीं लगाती, क्योंकि मुझे पता है भगवान के लिए यमुना गंगा सब एक है। भगवान ने जहाँ पे वृंदावन में जन्म लिया, वहीं उन्होंने विद्या अध्ययन के लिए पूरे भारतवर्ष में भ्रमण करा है। उन्होंने संदीपन ऋषि के आश्रम में जाके विद्या अध्ययन करा, यह उज्जैन में है। उन्होंने काशी में जाके अंगिरस ऋषि से कई तरह की विद्याएं सीखी। तो दोस्तों भगवान में, भगवान को सभी तरह की चीज़ें अत्यंत प्रिय हैं, इसलिए यदि आप गंगा जल है तो गंगा जल का प्रयोग करिए, यमुना जी का जल है तो यमुना जी के जल का प्रयोग करिए। श्री कृष्ण भगवान बहुत ही जल्दी प्रफुल्लित और प्रसन्न हो जाते हैं, अपने भक्तों पे अपना आशीर्वाद बना के रखते हैं। तो दोस्तों इस तरह से तैयारी कर लीजिए। रात के समय अपने घर में दीपक प्रज्वलित कर लीजिए, क्योंकि आपको कान्हा जी का जन्म करना है। और सबसे पहले पूजा शुरू होते ही सबसे पहले खीरे में सिक्का गड़ा के सिक्के को फोड़िए। श्री कृष्ण जी अब माँ के गर्भ से बाहर आ गए हैं, अब उन्हें स्नान कराइए। एक थाली लीजिए, उसमें कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल दीजिए। श्री कृष्ण का विग्रह है तो विग्रह रखिए, विग्रह नहीं है तो आपके पास जो प्रतिमा है उस पर दो बूंद आप पंचामृत की चढ़ा दीजिए और उसके बाद भगवान का सुंदर श्रृंगार करिए। आप अपने भगवान को चंदन, तिलक, रोली इत्यादि सभी चीज़ें अर्पित करिए और उन्हें सुंदर बना दीजिए। और इसके बाद भगवान के भजन ज़रूर गा लीजिए, उनको प्रसाद चढ़ाइए। दोस्तों, मिश्री, जो मिश्री का प्रयोग है वो यहाँ ये है कि आप पंचामृत माखन मिश्री तो रखेंगे ही, अलग से मिश्री ला के रख लीजिए। जी हाँ दोस्तों, डेले वाली मिश्री मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है। इस मिश्री को ला के रखिए और इसे भी भगवान के प्रसाद स्वरूप वहाँ पे रख दीजिए। और इसके बाद आप वहाँ पे भगवान का पूजन करिए, माखन मिश्री का भोग लगाइए, पंजीरी, पंचमेवा जो भी आपसे हो पाया है उन सभी चीज़ों का भोग लगाइए और भगवान को प्रसन्न करिए। उसके बाद स्वयं भी चंद्र भगवान को अर्घ दे के प्रसाद ज़रूर ग्रहण करिए। इस दिन पे दोस्तों अन्न नहीं खाना होता है, जैसे हम एकादशी का व्रत रहते हैं, जल, फल और मेवे के साथ इस व्रत को रखा जाता है। वैसे ही आप व्रत रहिए, हो सके तो नमक भी ना ग्रहण करें। कई लोग तो दोस्तों इस दिन पे जल तक नहीं ग्रहण करते। जितनी आपकी श्रद्धा, आपका शरीर साथ दे, वैसे व्रत करें। जो लोग बीमार हैं वो दिन में दो बार भी फलाहार कर सकते हैं, इसलिए दोस्तों इस चीज़ की कोई पाबंदी नहीं है। तो आप इस तरह से कर लीजिए। अब ये जो मिश्री आपने भगवान को भोग में चढ़ा दी है, इसका क्या करना है, इसको दोस्तों घर के आसपास जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, चाहे वो लड़कियां हों या लड़के हों, इनको प्रसाद स्वरूप ज़रूर बांटिए। देखिएगा अद्भुत रूप से श्री कृष्ण लला आपके घर में खुशहाली लेके आएंगे, आपके बिजनेस में बढ़ोतरी लेके आएंगे। जो लोग इस तरह से इस उपायों को करेंगे उनके जीवन में शुभता आएगी। सभी उपाय करने के लिए अपने घर में हंसी खुशी का माहौल ज़रूर बना के रखें। श्री कृष्ण का जन्मोत्सव हर्षोल्लास के साथ मनाएं। कई लोग आपको अलग-अलग तरह की बहुत सारी चीज़ें बताएंगे, पर दोस्तों एक चीज़ का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। क्या करना है, रात्रि के समय कृष्ण कृष्ण जी का जाप करिए। चाहे तो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करिए, या आपको मैं एक मंत्र बता देती हूँ, श्री गोपीजन वल्लभाय स्वाहा, यह गोपाल मंत्र कहा जाता है, इसका जाप कर सकते हैं। ओम गोबल्लभाय स्वाहा, ओम गोबल्लभाय स्वाहा, इस मंत्र का दोस्तों अद्भुत लाभ होता है। अभिष्ट मनोकामना पूर्ति इस तीसरे मंत्र को बोलने से ज़रूर होती है। पर क्या है, आपको सिर्फ एकाग्रचित होकर कम से कम 15 से 20 मिनट इस जाप को ज़रूर करना है। अपने भावों को प्रभु जी के चरणों में अर्पित करिए। भगवान को सब कुछ पता है, आपको मांगने की ज़रूरत नहीं, वो मांगने से बहुत ज़्यादा देते हैं। ऐसे कृपालु कृपा में श्री कृष्ण जी की शरण में अब आप आ गए हैं तो आपका उद्धार ज़रूर होना है। आप सभी को दोस्तों श्री कृष्ण जन्माष्टमी के पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। किसी भी तरह की गलती भूल चूक हो जाए पूजा करने के बाद प्रभु जी से क्षमा मांगिए।
और बोलिए, जय बांके बिहारी लाल की जय, नंद में आनंद भयो, जय कन्हैया लाल की, हाथी घोड़ा पाल की जय कन्हैया लाल की। ऐसे कहते हुए अपने कान्हा को यदि आप झूला झुलाते हैं तो पूजा में होने वाले दोष दूर हो जाते हैं। श्री कृष्ण भगवान की आरती करिए और श्री कृष्ण जन्माष्टमी का यह उत्सव हर्षोल्लास के साथ मनाइए। दोस्तों, यदि आपको अब जन्माष्टमी के पर्व की कहानी कथा सुननी है तो वो मैं सुनाने वाली हूँ। सभी लोग अपने हाथ जोड़ लीजिए और मन में कान्हा का विग्रह याद करते हुए इस कहानी को ज़रूर सुनिए। द्वापर युग में पृथ्वी पर राक्षसों के अत्याचार बढ़ने लगे थे। पृथ्वी ने गाय का रूप धारण किया और अपनी कथा सुनाने के लिए, अपने उद्धार के लिए ब्रह्मा जी के पास गई। ब्रह्मा जी सभी देवताओं के साथ लेकर पृथ्वी को विष्णु जी के पास ले गए, क्षीर सागर में ले गए। उस समय विष्णु भगवान अनंत शैया पर शयन कर रहे थे। सभी देवताओं को देखकर उनके आने का कारण पूछा तो पृथ्वी बोली, भगवान मैं पाप के बोझ में दबी जा रही हूँ, मेरा उद्धार करिए। यह सुनकर विष्णु बोले, मैं ब्रजमंडल में वासुदेव की पत्नी देवकी के गर्भ में जन्म लूंगा। तुम सब देवतागण व्रज में जाकर, भूमि में जाकर यादव वंश में अपना शरीर धारण करो। इतना कहकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। इसके पश्चात देवता ब्रज ब्रजमंडल में आकर यदुकुल में नंद यशोदा गोप गोपियों के रूप में जन्म लिया। द्वापर युग के अंत में मथुरा में उग्रसेन नाम के राजा राज्य करा करते थे। उग्रसेन के पुत्र का नाम था कंस। कंस ने उग्रसेन को बलपूर्वक सिंहासन से उतारकर जेल में डाल दिया था, स्वयं राजा बन गया था। कंस की बहन देवकी का विवाह यादव कुल में वासुदेव के साथ निश्चित हो गया था। जब कंस देवकी को विदा करने के लिए रथ के पास ले जा रहा था, आकाशवाणी हुई, हे कंस, जिस देवकी को तू बड़े प्रेम से विदा कर रहा है उसका आठवां पुत्र ही तेरा संहार करेगा। आकाशवाणी की बात सुनकर कृष्ण क्रोध से भर गया और देवकी के आ, को मारने के लिए तैयार हो गया। उसने सोचा, ना देवकी होगी ना ही इसका पुत्र होगा। वासुदेव जी ने कंस को समझाया और कहा, तुम्हें देवकी से कोई भय नहीं है। जब भी देवकी की आठवीं संतान होगी मैं इसे तुम्हें सौंप दूंगा। तो इसी तरह से उन्होंने कंस को समझाया, तुम्हारी समझ में जो आए वो तुम करो, उसके साथ तुम जैसा व्यवहार करना चाहो वैसा करना। कंस ने वासुदेव जी की बातों को स्वीकार कर लिया और वासुदेव और देवकी जी को कारागार में बंदी बना के डाल दिया। तभी नारद जी वहां पहुंचे और कंस से बोले, यह कैसे पता चलेगा कि आठवां गर्भ कौन सा है? गिनती प्रथम से या अंतिम से शुरू होगी? इस तरह से कंस ने नारद जी के परामर्श पर देवकी के गर्भ में उत्पन्न होने वाली समस्त बालकों को मारने का निश्चय कर लिया। इस प्रकार एक एक करके कंस ने देवकी की सात संतानों को निर्दयता पूर्वक मार डाला। भाद्रपद के कृष्ण पक्ष में अष्टमी को रोहिणी नक्षत्र में श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ। उनके जन्म लेते ही जेल की कोठरी में प्रकाश फैल गया। वासुदेव जी देवकी जी के सामने शंख चक्र गदा पद्मधारी चतुर्भुज में अपना रूप प्रकट करे हुए प्रभु स्वयं वहां खड़े थे। अब मैं बालक का रूप धारण करता हूँ, ऐसा कह के उन्होंने वहाँ पे बालक का रूप धारण करा और बोला, मुझे तत्काल ही गोकुल के नंद में पहुँचा दो। अभी अभी वहाँ एक कन्या का जन्म हुआ है, उसे लाकर कंस को सौंप दो। तत्काल वासुदेव की हथकड़ियाँ खुल गईं और दरवाजे पर खड़े हुए सभी पहरेदार उस समय पे सो गए। वासुदेव जी कृष्ण भगवान को सूप में रख के गोकुल की तरफ चल दिए। रास्ते में यमुना नदी श्री कृष्ण के चरणों का स्पर्श करने के लिए बहुत ही उफान पे थी। भगवान ने अपने पैरों को नीचे लटका दिया, जिसे छूने के पश्चात यमुना अपने स्तर से घट गई और वासुदेव जी ने सुगमता के साथ यमुना नदी को पार कर लिया। गोकुल में नंद जी के यहाँ आए और बालक कृष्ण को यशोदा जी के बगल में सुलाकर कन्या को वापस ले गए। कंस ने कारागार में जब जाकर देखा तो उन्हें वहाँ पे वासुदेव जी के हाथों में हथकड़ियाँ पड़ा पड़ी दिखाई दी। पहरेदार भी जाग चुके थे। कन्या के रोने के कारण सभी को पता पड़ गया देवकी और वासुदेव जी की संतान हुई है। कंस ने निर्दयतापूर्वक उस कन्या को पत्थर पर पटक कर जब मारना चाहा तो वह कन्या कंस के हाथों से छूटकर आशा आकाश मार्ग की तरफ चली गई और उन्होंने देवी का रूप धारण कर लिया। बोली, हे कंस, तुझे मारने वाला तो अब इस पृथ्वी पर आ चुका है, मुझे मारने से क्या लाभ होगा? तेरा शत्रु गोकुल पहुंच चुका है। यह यह कहकर वह अदृश्य हो गई और कंस उनकी तरफ देखता ही रह गया। कंस ने श्री कृष्ण को मारने के लिए अनेक प्रकार के दैत्यों को भेजा। श्री कृष्ण ने अपनी अलौकिक माया से सारे दैत्यों को मार डाला। बड़े होने पर कंस को मारकर उग्रसेन की गद्दी पर बैठाया गया। उग्रसेन जी को उनकी राजगद्दी पर बैठाया गया। श्री कृष्ण की जन्मतिथि को तभी से सारे देश में बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। जय बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय। दोस्तों, बहुत ही सारे पुण्य कर्म करने के साथ ही साथ कृष्ण भगवान ने द्वापर युग में योग का प्रचार करा। वह योगनिष्ठ थे और योग के द्वारा उन्होंने कई तरह के ज्ञानों को प्राप्त करा। आप भी अपने जीवन में ज्ञान प्राप्त करिए, अपना उद्धार करिए, श्री कृष्ण का नाम सदैव जपते रहिए, अपने जीवन में हंसी खुशी के साथ सुख दुख में कर्म करते हुए अपने जीवन को बिताइए। यही श्री कृष्ण प्रभु की इच्छा है। जय बोलिए श्री कृष्ण भगवान की जय। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए neeta Vikram चैनल पे
बने रहिए और इसी तरह मुझे अपना ढेर सारा प्यार देते रहिए। मेरा नया चैनल neeta Vikram फैमिली है दोस्तों, उसे भी जाके ज़रूर सब्सक्राइब करिए और देखिएगा, वहाँ आपके साथ घर गृहस्थी से जुड़े हुए बेहतरीन टिप्स मैं शेयर करने वाली हूँ। तो जल्दी ही एक नए वीडियो के साथ आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए जय माता रानी, अपना ख्याल रखिए।